करेंगी कैसे करते हैं ठीक है यह यह कहें कि स्टेटिमेटिक रिलेशन्स को कैसे हम लोग हर्वेस्ट करते हैं यूज करते हैं तो सबसे पहले लिखेंगे गेल उसाख ला लिखिए कि लिखेंगे लेट ड्रश जएस्ट लिखेंग लेटर्थ स्टेट हैं विंग गर तृ इंग्थिए पल्स तृओ प्धिली चब टूब्ह रास्य और श्रहह राख्श ऑ잉 विए B-E-A-R, which bear a simple ratio to one another, and ratio to one another, and to the volume of the gaseous product and to the volume of gaseous product provided that all the volumes are measured at the same temperature and pressure. अब इसका मतलब समझीए, जैसे हम लोग कहते हैं कि किसी कंटेनर में नाइट्रोजन ले ले हम लोग, हैवर प्रोसेस अगर अमूनिया बनाएं, नाइट्रोजन ले ले, तो ये दोनों ही रियक्स करके क्या बनाएंगी, अमूनिया बनाएंगे, अब ये बैलेंस रियक्सन नहीं है, हमें पहले क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा, इसका दो नाइट्रोजन है यहां पर, यहां पर क्या करना पड़ेगा, तो नाइट्रोजन कर लिए हैं ना, हम लोग स्ट्रिचोमेट्रिक कोफिसियंट चेंज करते हैं, लेकिन हम लोग कभी भी एटामिसिटी चेंज नहीं कर सकते हैं, जैसे आप जानते हो कि H2O, वाटर होता है, लेकिन H2O2, यह हाइडोजन पर अक्साइड होता है, एक पीने के काम आता है, और एक जब चोट लग जाती है, तो घावध होने के काम आता है, यह बस अन्याना, ताकि जर्म्स किल हो जाएं, तो यह पोईजनियस होता है एक तर जरुरत पर जाएं कि हमें अक्सिजन को बैलेंस करना है, तो आप इस तरफ उसके एटामेसिटी, मॉलक्यूल में एटामेसिटी आप चेंज नहीं करेंगे, आप सिर्फ चेंज करेंगे उनके स्टेचियोमेट्रिक कोफिसेंट को, और उसी को हीटें ट्रायल से आप बैलें कोफिसेंट कितना है, यहां पर क्या है, और यहां पर क्या है, इसका मतलब कि अगर यह करेंगे दोनों, तो दोनों के जो वॉल्यूम का रेसियो है, वो वन रेसियो क्या होगा, 3 होगा, एड़ शेम टंप्रेचर और अगर वॉल्यूम का रेसियो 1 रेसियो 3 है, क्या इसका मतलब, वन वॉल्यूम इसका रियक करेगा, 3 वॉल्यूम हाईड्रोजन से, यह बसन में आ जाना, अगर एक वॉल्यूम कंजूम हो रहा है आपका नाइट्रोजन, तो तीन वॉल्यूम कं क्या हम यह पहुता है इसका मतलब कि जो वालीम हो गया आपके सकते हो और टी अपन क्या लिख सकते हो अब इसको ध्यान से देखो कि अगर और और पी की बात करो और गेलियू साथ के स्टेटमेंट को पढ़ो तो उसने क्या कहा है एड़ ड़क सेम टंप्रेचर एंड प्रेशर सेम टंप्रेचर और प्रेशर का मतलब कि यह दोनों सब्सक्राइब इस देख इस यह सब्सक्राइब टो जायेगा मतलब मोलर रिटी रिश == सब्सक्राइब और चाइब वारेचोंड लिएक वह रही है तो उन प्रेचर और प्रेशर होगा इसका अ मतलब यह हुआ कि वॉल्यूम का रेसियो भीवी वनडेशियो थ險 होगा दूसरी बात जो प्रोड़क्ट बनेगा तो दो भाल्यूम प्रोड़क्ट सबस्क्राइब क्शिक्ज़ यह ता तो चारे वाल्यूम बनने चाहिए था है ना लेकिन आप ये भी सोचो कि यहां पे डो एटम है यहां पर एटम कितने हैं चे टॉटल एटम कितने हो गए श्ष स। तो 8 atom हो गया तो उन्ही 8 atom को rearrange करना है और यह 1 molecule जो है वो 4 atom का हो गया तो 2 molecule कितने का हो गया तो उन्ही 8 atom को rearrange कर दिया गया एक नए molecule में जहाँ 4 atom मिलके 1 molecule बना रहे हैं और molecule 2 बना पिर तो हम नोग यहां क्या compare कर रहे मॉलकूल की का है क्लेको है उनके मॉल्सップ का कर रहे हैं उनके वॉल्यूम को का रखने वाली है इसका वॉल्यूम यहां को Vietnam हम इसके को देखेंगे क्योंकि वह को बता रहा है तो वर्ड़ी रेष्यो्ट ऑब अगर समस्क्जित उसी ने कह दिया question frame कर दिया कि बताइए हमने hydrogen के 1500 ml लिये हैं कितना लिये हैं 150 ml अब हमें ये पता है कि हम कितना nitrogen consume होगी हमें नहीं पता है इसका कितना volume consume होने वाला है हमने मान लिया x ml है और हमसे पूछा गया कि product कितना ml बनेगा हमने मान लिया क्या है y ml बनेगा हमें x और y की value बताँए कि x कितना होगा और y कितना होगा Als Muse ने कि में लाएग कि प्रपोशन होगा लेकिन यहां पर वॉनियम हमें कितना दीख रहा है आक्स रेसियो आप सब्सक्रेंडर्पोहां होंगे यह क्या होंगे इसलिए और यहीं या रेसियो कि अवा披्शन अब proportion में मतलब कि जो product of mean है वो product of extreme के क्या हो जाएगा equal हो जाएगा extreme का मतलब यह समझ रहा हो यह अगर दो ratio equal है जैसे a by b अगर c by d के equal है तो यह तो arithmetic हम लोग ऐसे सोचते हैं इसको ratio के form में ऐसे सोचते हैं कि a ratio b equal है c ratio dk और ratio proportion की term में जो हम लोग पढ़ते हैं छोटी class में वो ऐसे समझते हैं कि यह proportion है c ratio dk अब देखिए यहाँ से अगर आप लिखना चाहो तो cross multiply कर दोगे तो कहोगे कि a d c equals to क्या लिखोगे बीसी लिखोगे उसी चीज़ को हम ऐसे कह रहे हैं कि product of mean हो गया बीच वालों का product और into product of क्या हो गया extreme हो गया हम ऐसे सोचने उस बात को यह सोचने के तरीका थोड़ा फास्ट हो जाएगा तो यहां से क्या आ रहा है इसका मतलब three x equals to क्या हो गया 150 हो गया ठीक है x equals to 50 ml आ गया इसका मतलब कि nitrogen के कितने कितना volume consume होने वाला है 50 ml consume होने वाला है अब product कितना बनेगा तो हम लोग इसी से इसका ratio देख लेते हैं तो हमने कहा कि यह भी सेम ratio में बनेंगे तो हम कहेंगे कि यहां पर ratio क्या हो जाएगा बोलो यहां पर ratio क्या हो जाएगा इसका इसका तो हम कहेंगे कि three into two है ना इनके coefficient का ratio क्या है three ratio two है अब यह proportion में होना चाहिए किसके 150 और ratio क्या होना चाहिए why होना चाहिए तो हम कहेंगे 150 ratio क्या हो गया फिर वही बात प्रोड़क्ट आफ एक्स्ट्रीम प्रोड़क्ट आफ मीन तो वाई को इस डारेट क्या दिख रहा है इनका प्रोड़क्ट डिवाइट भाई थ्री अब तो डारेट लिख सकते हैं ना तो two into one fifty upon three ठीक है तो यह क्यों हन्डेड ml अब होना भी था है ना यह किता हो गया हंडेड में हो गया है यह वासन में आ गया अब दूसरा क्वेस्टन माली जे बैरियेशन करते हैं हमने यह कह दिया कि इस बार one fifty ml हाइड्रोजन के हमने लिए किसके लिए हाइड्रोजन के तब आप सब के वाल्यूम निका लिए चल अब देखो चलो अब ध्याद से समझो सबसे पहली बात जब आपके पास more than one reactant का information दिया हो खत्रा बढ़ गया है यह समझना चाहिए अब यह जरूरी नहीं है क्योंकि यह react करते हैं one ratio three में यहां पर यह अपने stoichiometric coefficient के ratio में react करते हैं इसका मतलब सपोज हमने यह कह दिया हमने इस volume को इस information को hide किया और हमने कहा कि चलो यह information मालो नहीं होती तो इसका एक volume कितने volume से react करेगा three volume से मतलब कि इसका 50 ml इसके तीन गुने volume से react करेगा 1500 ml चाहिए क्या अपने पास 1500 ml है है तो 200 है इसका मतलब यह हुआ कि reaction हो जाएगी और साथ में इसका 50 ml बचेगा भी कि वसन में इसका मतलब यह हुआ कि यह खतम हो जाएगा पूरी तरह से यह limiting reagent है यह क्या हो जाएगा खतम हो जाएगा लेकिन यह 1500 करेगा और 50 ml क्या रहेगा बचा रहेगा अब चलिए के लिए यह वन थाड़ चाहिए तीन मुना कम चाहिए नहीं आपर वन थाड़ चाहिए वन थाड़ का मतलब 200 का वन थाड़ कितना होगा 66 पॉइंट सम्थिंग आएगा सर्कुल कर देते हैं अब हम इसके हिसाब से डिसीजर लेंगे हमने कहा कि एक बार हमने आडेंटिफाइग कर लिया कि कौन सा लिम्टिंग डिएजेंट है तो उसी किसाब से डिशेरा से प्रोसीड करते हैं कि सपोज इसका एक्स वॉल्यूम कंजीन होगा और इसका वाय क्या होना चाहिए यह बराबर होने चाहिए इसका मतर्व प्रोड़क्ट आफ मीन प्रोड़क्ट आफ एक्स्ट्रीम के इक्वल तो एक्स किसके इक्वल आ गया 150 ml आ गया यह कंजीम हो जाएगा इसी तरह से वाई कितना बनेगा तो हम कहेंगे इनके कोफिसेंट का रेशियो क प्रोड़क्ट आफ मीन फोड़क्ट आफ मीन इसका मतलग कि यह पूरा 50 ml कंज्यूम होने वाला है इसमें से कितना खर्च होने वाला है यह पहले जीरो में था और कितना बनने वाला है तो कंपोजीशन में जो आपके पास एक ही कंटेनर होगा ना जो रियेक्शन हो रही होगी एक ही कंटेनर में हो रही होगी तो इस कंटेनर में क्या क्या होगा नाइट्रोजन तो कंजीम होगी पुरी तरह से कितना बचा जीरो एमेल नाइट्रोजन बचा ही नहीं कंजीम हो ग अमोनिया पहले तो थी नहीं लेकिन अब बन चुकी है तो कंटेनर में तो होगी क्योंकि क्लोज सिस्टम होगा इसका मतलब कितना होगा सो एमेल क्या हो जाएगा आपका अमोनिया हो जाएगा है तो नोट कर लो लिखो जाएगल लॉगो जा्एगल अप्ल ला इस बैलिड वर गैसे होगा इस वाली वाल इस वाली वर गैसे है दो बनाद बीवाइगा एप्लाइगा एंट लिख सोल इन लिखेंगा इसाहीत कई एपलाइगा अड़ी इस्टम लॉड लॉड अब एक क्वेशन लिखो 200 ml और सब्सक्राइब 200 सेंटीमेटर क्यूब 200 सेंटीमेटर क्यूब और इथाइलीन इथाइलीन ब्रैकेट में C2H4 ब्रैकेट क्लोज इस बॉर्ण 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 किया जाता है बॉर्ण इस बॉर्ण इन जस्ट सफिसेंट एयर गङी प्रैकेटर कि अर में जस्ट सफिसेंट एयर यव यव यह बॉर्ण ड्रण यंवन इस बॉर्ण परक्रफेशन वं ईखनींट से सब्सक्राइब परक्रिस बॉर्ण और सब्सक्राइब from carbon dioxide gas and steam steam water vapor steam full stop if if all measurements if all measurements are made at constant pressure and 100 degree centigrade and 100 degree centigrade and 100 degree centigrade find the composition of the resulting mixture find the composition of the resulting mixture we know that hydrocarbon हीट से में को devrait नहीं हमसें पहले लग ला लगने से पहले पता होना चाहिया था और इंचन आपको लखने आना चाहिए उसके बाद उसको बैलेंस करना है नहीं है तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या कैसे करते हैं सबसे पहले अजुम्ट चो भी यह वह उडिय अजन spoilers करते कौन है तो पहले वाशंक्षीजट और बैलेंस कर Seems तो यहां पर किते समझड़ाई करते हैं। यह आ गई बैलेंस अब हम लोग इसकी वैलिटी चेक करते हैं कि क्या गेलुसाकला हम लोग लगा सकते हैं तो यह झारा गैस ऑक्सीजन होता ही एंगाश होता ही है और वाटर वेपर को भी मतलब कर सकते हैं इसका मतलब क्या-क्या दे रखा था आपको इंफरमेशन में सब्सक्राइब करें तो यहां पर इस्तिमाल करी गई है सफिसेंट इस्तिमाल करें जिसमें 20 परसेंट सिर्फ ऑक्सीजन है आपके काम की चीज़ 20 परसेंट चलिए वाद में लोग देख लेते हैं तो हमने कहा कि सपफिसेंट हमारे पास य से बर्न हो जायेगा मतब लिमिटिम्स का भी अपका खतम हो जाएगा यए खतां नहीं होगी होगील यह प्रोडीश होगा और वाटर वेपर हमने माल लिया जेड़ेमेल होगा या जेड़ सेंटीमेटर क्यूब कि इसका सेंटीमेटर क्यूब में इंफरमेशन दिया है तो हम क्या कहेंगे जो इनके स्टेचिमेट्रिक कोफिसियंट गैजनी कि होना चाहिए अब यहां से क्या जाएगा और सेंटीमेटर क्यूब हमें आक्सीजन चाहिए लेकिन हमें और इर्प्लाई नहीं हो रही है एक आपको लाना चाहिए तो अगर एर का वॉल्यूम वी है तो इसका 20 परसेंट ऑक्सीजन होगा एक कहा है ना 20 परसेंट ऑक्सीजन होगा इसका और यह 20 परसेंट किसके एकको लाना चाहिए 600 के एक को लाना चाहिए मतब 20 by 100 इंटु वी एक कोस्टू क्या हो गया 600 हो गया यहां से कटा 5 आया और 635 तीन हजार आ गया तो तीन हजार सेंटीमेटर क्यूब एयर आप इस्तेमाल करने वाले हो रियक्शन को कम्प्रीट कराने के लिए यह बस अन्या आ गया तो यह एयर इत इतना प्रोडीस होगी तो फिर हम अपने लिम्टिंग रियस्जेंट से क्या कर लेंगे कंपेर कर लेंगे तो हम कहेंगे कि वन रेसियो टू वन रेसियो हां टू किसके एक कोल होना चाहिए इसका मतलब 400 वाइंटु वन कितना आ जाएगा वाइक वस्टू 400 आ गया सैंटीमेटर की इसका मतलब कारबन डए आकसाइड 400 सेंटीमेटर क्यूूब कंपोजीशन में होगी लेकिन फाइनल कंपोजीशन में एसी ट्लीन नहीं होगी वह बन कर चुकी होगी इसके बाद वाटर वेफर भी होगा वाटर वेपर कैसे आएगा 200 तो को फिजेंट का रे तो क्या हो जाएगा और यहां भी आजाएगा जाएगा इसका मतलब जो फाइनल कंपोजीशन हो गया उसमें क्या क्या होगा उसमें होगी यह तो एर कंजीम हो चुकी होगी यह वासन में ना यह सफीसियंट आपने लिया है बागी तो लिया भी नहीं है इसका मतलब आपका वो चुका होगा जीरो हो गया यह भी जीरो कंपोजिशन में कार्बंडे अक्साइड होगी और क्या होगा वाटर वेपर दोनों ही कितने होंगे 400 400 ml यह फाइनल कंपोजिशन हो गया ठीक